दीप मॉर्निंग मिड वीक भी आ गया है और बहुत इंटरेस्टिंग परफॉर्मेंस हमें देखा है global market में।
<laughs> एब्सोल्युटली
क्या हुआ एग्जैक्टली और अब क्या होने वाला है?
होने वाला तो आज फेड की पॉलिसी है।
Exactly हाँ।
हालाँकि पॉलिसी में कुछ नहीं होगा बट उसके बाद क्या कुछ हो सकता है एनीबडीज गेस बट अच्छी बात है कि बड़े इवेंट से पहले बाजार आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस दिखा रहे हैं, क्योंकि इससे पहले हम देख रहे थे बहुत भारी गिरावट हुई थी पिछले दो तीन महीने, स्पेशली पिछले दो तीन हफ्ते बाजारों के लिए अच्छे नहीं रहे हैं।
एग्जैक्टली करेक्ट।
बट इंपॉर्टेंट Fed Policy है और उससे पहले आप देख रहे हैं कि बाजार दो दिनों से थोड़े अच्छे मूड में आए हैं। आज सुबह भी अगर आप देखें स्थिर संकेत आ रहे हैं, कुछ ज्यादा खराब नहीं है, हल्की नरमी आपको गिफ्ट निफ्टी में दिख रही है, थोड़ा नीचे आपको अमेरिकी फ्यूचर्स दिखेंगे, बट एशिया में मिला जुला कारोबार आपको होते हुए दिख रहा है। कल लगातार दूसरे दिन हमने अमेरिकी बाजार में खरीदारी देखी है, तो अच्छा एक्शन आपने आते हुए देखा है। Dow करीब सवा सौ अंक उछलकर तैंतीस हजार के ऊपर बंद हुआ, दिन की ऊंचाई पर बंद हुआ। शुरुआती सत्र में थोड़ी आपने गिरावट देखी, थोड़ी नरमी देखी, बट वहां से अच्छी रिकवरी हुई और दो सौ पैंसठ अंक सुधर कर दिन की ऊंचाई पर आपको Dow बंद होते दिखा। तो अच्छा एक्शन, कॉन्फिडेंस वाला एक्शन देखना, देखा जाएगा। ब्रॉड बेस्ड खरीदारी थी, नैस्डैक में अच्छी खरीदारी थी, एस एंड पी 500 ऊपर था, रसल 2000 ने आउट परफॉर्म किया, करीब एक परसेंट ऊपर था। तो अच्छा खासा एक्शन लगातार दूसरे दिन आपने अमेरिकी बाजारों में देखा। ज्यादातर स्टॉक स्पेसिफिक मूव थी, थोड़ा नतीजों का भी रिएक्शन आपको आते हुए दिख रहा था। तो पिछले दो दिनों से तो अमेरिकी बाजार आपको अच्छे मूड में दिख रहे हैं, बट ऑफ कोर्स ये दो दिन के रिबाउंड के बावजूद जो अक्टूबर का महीना था वो यूएस के बाजारों के लिए काफी खराब रहा। इनफैक्ट कोविड के बाद यानी कि मार्च 2020 के बाद हमने देखा कि लगातार तीसरी मंथली गिरावट आपने यूएस के बाजारों में देखी है। तो जैन फेब मार्च 2020 में आखिरी बार ऐसा हुआ था जब लगातार तीन महीने मंथली गिरावट यूएस के बाजारों ने दिखाई थी। तो अक्टूबर की अगर आप बात करें, डेढ़ परसेंट नीचे Dow बंद हुआ है, सवा दो परसेंट नीचे एस एंड पी 500 था और नैस्डैक में ज्यादा गिरावट थी, पौने तीन परसेंट का नीचे। और ये पिछले दो दिन के रिबाउंड के बाद हम देख रहे हैं, अगर ये दो दिन का रिबाउंड नहीं होता तो स्थिति और आपके लिए थोड़ी खराब होती। ऑफकोर्स अब सबकी नजर आज की Fed Policy पर है। जहां तक पॉलिसी का सवाल है, कुछ बदलाव नहीं होने वाला है। निन्यानवे परसेंट जानकार मान रहे हैं कि आज तो रेट्स नहीं बदलने वाले हैं, जो लेवल पर है सवा पांच से साढ़े पांच परसेंट की रेंज, उसी में फेड रखेगा इन रेट्स पर। बट आगे का क्या? अब आगे के लिए संकेत थोड़े कंफ्यूजिंग हो चुके हैं, क्योंकि फेड अधिकारियों की तरफ से भी जितने भी पब्लिक भाषण आए हैं इंक्लूडिंग पावेल साहब, वो थोड़े कंफ्यूजिंग लग रहे हैं। अब लग रहा है कि सारे फेड सदस्य सेम पेज पर नहीं है, सेम थिंकिंग पर नहीं है कि आगे की राह कैसी रहनी चाहिए। तो थोड़े अलग-अलग संकेत आ रहे हैं। डेटा भी अगर आप देखें तो वैसा डेटा नहीं आ रहा है कि वो आपको एक ही तरह की Fed Policy दिखाए। जैसे कि महंगाई, अब महंगाई इशू है बट ये लगातार गिर भी रही है। कोर महंगाई भी हमने देखा है, यहाँ पर भी आपको सॉफ्टनेस आती हुई दिख रही है, बट अभी भी फेड के टारगेट से ज्यादा है। तो क्या फेड अपना हॉकिश स्टांस मेंटेन करता है, अपनी टाइटनिंग मेंटेन करता है, या फिर एक्सेप्ट करता है कि हाँ धीरे-धीरे महंगाई नीचे आ रही है? इस पर सबकी नजर बनी रहेगी। इसके अलावा बॉन्ड यील्ड ये लगातार बढ़ रही है। अक्टूबर के महीने में हमने देखा, अ, 16 साल में पहली बार पाँच परसेंट के ऊपर आपकी 10 साल की बॉन्ड यील्ड जाती हुई दिखी। क्या यहाँ से ये थोड़ी कूल ऑफ होगी या इन्हीं लेवल्स पर बनी रहेगी, इसकी भी बाजार पर चिंता है क्योंकि लिक्विडिटी टाइटनेस आ रही है वहां से। इसके अलावा यूएस की आर्थिक स्थिति ये काफी मजबूत है और जितना भी डेटा आया है ज्यादातर डेटा मजबूती दिखा रहा है। तो इन सब फैक्टर्स के बीच में आगे की राह फेड की कैसी रह सकती है, इस पर सबकी नजर बनी रहेगी। तो कमेंट्री क्या आती है, आगे की प्रेडिक्शंस क्या आते हैं, वहां पर सबकी नजर है। आ, आज देर रात करीब बारह साढ़े बारह हमारे टाइम ये Fed Policy आनी चाहिए और उसके बाद कल हमारे बाजार इस पर रिएक्ट करते हुए दिखेंगे। इसके अलावा यूरोप देखें, यहाँ पर मिला जुला कारोबार था, बट यहाँ पर भी महंगाई गिरकर आपको आती हुई दिखी है। EU का inflation 2.9% पर आया है, दो साल के निचले स्तर पर इनका inflation आपको आते दिख रहा है और उम्मीद से बेहतर ये आंकड़ा रहा है। कमोडिटी बाजार में अच्छी बात है, लगातार दूसरे दिन आपने यहां पर प्रेशर देखा है। डॉलर इंडेक्स वापस रिबाउंड के साथ एक सौ छह पचास के ऊपर गया है, बट कच्चा तेल दो दिन में गिरकर करीब तीन हफ्ते के निचले स्तर पर आ गया। दो दिन में करीब छह डॉलर की गिरावट आपने कच्चे तेल में देखी है, तो ये बढ़िया संकेत है। October के महीने में हमने गिरावट देखी है, करीब 10-11 परसेंट कच्चा तेल लुढ़का है। अगस्त 2022 के बाद सबसे खराब मंथली महीना मंथली प्रदर्शन था जहां तक कच्चे तेल का सवाल है, तो ये एक राहत की बात आ रही है। सोना अभी भी आपके लिए ऊपर बरकरार है, करीब 2000 डॉलर के नीचे थोड़ा आया है, बट उन्हीं लेवल्स के आसपास एलिवेटेड लेवल्स के करीब आपको दिख रहा है। बेस मेटल्स में कल आपने थोड़ा करेक्शन जरूर आते हुए देखा है। तो ओवरऑल स्थिर संकेत आ रहे हैं एंड ऑफ कोर्स आज की Fed Policy और आगे की कमेंट्री पर सबकी नजर है।
हम्म।